होसलों को सहारे की जरूरत नहीं होती बस जजबा चाहिए कुछ अलग करने का है बंगलोरु की अंकिता गोर ने ये सार्थक कर दिखाया है हमारे समाज में जहां आज भी पुर्षों के आगे महिला को कमज़ूर समझा जाता है वही जब एक महिला अपने मन में कुछ करने की ठान ले तो वह पुर्षों को भी पीछे छोड़ जाती है ऐसा ही जज़बा दिखाया है बंगलोरू की अंकिता गौर ने उन्होंने अपने सपनों को एक नई उडान दी है जी हाँ ऐसी महिलाएं जो प्रेगनेंसी पीरियड में फिजिकल एक्टिविटीज को लेकर चंतित रहती हैं उनके लिए पाँच महीने की प्रेगनेंट अंकिता ने 10 किलो मीटर की दोड 62 मिनट में पूरी कर एक मिसाल कायम की है बता दे कि अंकिता गौर 9 साल से रनिंग कर रही है और कई इंटरनेशनल मेराथन में पाटिसिपेट कर चुकी है वे तीन बार बर्लिन में और फिर बोस्टन वर नियू योर्क मेराथन में भी दोड चुकी है इतना ही नहीं अंकिता TCS World 10K में मैडल्स भी जीच चुकी है गौर तलब है कि अंकिता पेशे से इंजिनियर है और रविवार को उन्होंने TCS World 10K में काम्यावी हासिल की उनकी इस काम्यावी को TCS World 10K ने भी सोशल मीडिया पर शेयर किया अंकिता को मिली इस काम्यावी के बाद उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल उस सरह का था जैसा मैं पिछले 9 साल से लगभग हर दिन करती आ रही हूँ आप जागते हैं और दोडने जाते हैं हलाकि कई बार जब चोट लगी होती है या आप बिमार होते हैं तो रुकना पड़ता है इसके अलावा मैंने पिछले 9 साल में दोडना लगातार जारी रखा है इसलिए मुझे लगता है कि रनिंग मेरे लिए सांस लेने जैसा है रनिंग मेरे लिए पूरी धरन नैचरल है अंकिता ने बताया कि पहले वह रोज 5 से 8 किलोमेटर दोड़ती थी लेकिन आप क्योंकि वह 5 महीने की प्रेगनेंट हैं वह रनिंग और वॉकिंग में बीच में ब्रेक लेती है पाँच महीने की प्रेगनेंसी में इतना लंबा दोड़ने को लेकर डॉक्टर्स की सलाह के बारे में अंकिता ने बताया कि उनकी गाइनकॉलोजिस ने कहा था कि ऐसा करना बिल्कुल हेल्दी है यहां तक कि उनकी फिजियो थेरपिस्ट ने भी उन्हें दोड़ने की सलाह दी परिवार के बारे में बात करते हुए अंकिता ने कहा कि शुरुआत में उनकी मा थोड़ी परिशान थी पर बाद में सब ने उन्हें बहुत सपोर्ट किया ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वारी अंकित अंटर्प्राइब